Hello everyone, welcome to class number 26 of the topic MS Word. तो लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था कि हम कैसे labels बना सकते हैं सेम addresses के बाय यूजिंग MS-WORD. आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि हम कैसे labels बना सकते हैं अलग-अलग addresses के MS-WORD को यूज करके। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। तो सबसे पहले अगर हमें labels बनाने हैं अलग-अलग addresses के, तो हमें सबसे पहले जाना पड़ेगा मेलिंग टैब में। मेलिंग टैब में जाने के बाद वहां पे स्टार्ट मेल मर्ज ग्रुप के अंदर स्टार्ट मेल मर्ज विजार्ड का एक कमांड का बटन होगा, उसमें क्लिक कर देना है। उसमें क्लिक करने के बाद step by step mail merge wizard का जो ऑप्शन है उसमें क्लिक कर देना है। जबकि हमें labels बनाने हैं अलग-अलग addresses के, तो यहाँ पे labels के ऑप्शन को सिलेक्ट कर देना है और फिर स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट में क्लिक करना है। ओके, उसके बाद वो पूछेगा ये चेंज डॉक्यूमेंट लेआउट, डॉक्यूमेंट का लेआउट चेंज करना चाहते हो या फिर स्टार्ट फ्रॉम एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट, या फिर अभी जो डॉक्यूमेंट में है उसको यूज करके करना चाहते हो। तो यहाँ पे हम चेंज डॉक्यूमेंट लेआउट करते हैं और यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सिलेक्ट रेसिपिएंट में क्लिक कर रहे हैं। ओके, तो हमें यहाँ पे डॉक्यूमेंट का जो लेआउट है चेंज करना है कि हम जो labels चाहते हैं कैसे चाहते हैं। एक पेज में दो labels बने, एक पेज में चार labels बने, एक पेज में तीस ठो labels बने, हम जितना चाहे उतना ऑप्शंस यहाँ पे चूज कर सकते हैं, जो कि मल्टीपल ऑप्शंस हमें यहाँ पे गिवन है। तो हमें एक पेज में यहाँ पे कितने ठो, तीस ठो labels बनाने हैं। तो यहाँ पे हम थर्टी पर पेज का करेंगे और जो labels होंगे वो लैंडस्केप के फॉर्म में होना चाहिए, मतलब उसका विड्थ ज्यादा होना चाहिए। तो ये ज्यादा विड्थ वाला थर्टी पर पेज वाला हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद हमें यहाँ पे ओके में क्लिक कर देना है। ओके, तो यहाँ पे हमसे हमें जो भी बॉक्सेस चाहिए थे labels के, एक पेज में थर्टी वाला, यहाँ पे वो बॉक्सेस आ चुका है। उसके बाद अरेंज your labels, okay, उसमें तो जाएंगे, उससे पहले हमें यहाँ पे क्या करना है, यूज एन एग्जिस्टिंग लिस्ट। अगर हमारे पास कोई लिस्ट पहले से है उसको यूज करेंगे, अगर नहीं है वो लिस्ट एक्सेल सीट वाला भी होने से चलेगा, एक्सेस सीट वाला होने से भी चलेगा। अगर पहले से एक्सेल में कोई सीट हम बना के रखे हैं addresses का, उसको यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकते हैं और यहाँ पे ब्राउज ऑप्शन में जाके, और अगर पहले से कोई लिस्ट हम बनाए नहीं है तो टाइप ए न्यू लिस्ट में क्लिक करेंगे। ओके, और वहां पे क्रिएट का ऑप्शन आएगा, क्रिएट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। क्रिएट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद कस्टमाइज कॉलम में जाएंगे और एड्रेस में हमें जितना चाहिए उतना रखेंगे, बाकी सबको यहाँ पे डिलीट कर देंगे, जो नहीं चाहिए उसको रीनेम कर देंगे। ओके, जो जो भी कॉलम्स हमें यहाँ पे नहीं चाहिए हम इजीली उसको रिमूव कर सकते हैं, जो जो चाहिए रखेंगे, और जिनका नाम अगर हमें चेंज करना है तो रीनेम ऑप्शन में क्लिक करके रीनेम भी कर सकते हैं। हम उतना रखते हैं। तो हम यहाँ पे अपने मर्जी से कुछ भी लेते हैं। तो नेक्स्ट नेक्स्ट कैसे जाना है, तो यहाँ पे इजीली हम हमारे कीबोर्ड के टैब बटन को प्रेस करके नेक्स्ट नेक्स्ट जा सकते हैं, या फिर एक रो कंप्लीट हुआ तो नेक्स्ट रो में जाना है तो न्यू एंट्री में क्लिक करके भी नेक्स्ट रो में जा सकते हैं। ओके ओके, तो हमने यहाँ पे तीन रिकॉर्ड्स यहाँ पे हमने इंसर्ट किए, जितना चाहे उतना इंसर्ट कर सकते हैं। और पहले से जैसे कि स्कूल या फिर कॉलेजेस में या फिर कोई पोस्ट ऑफिस में, बैंक्स में, वहाँ पे क्या होता है कि addresses की जो लिस्ट है वो ऑलरेडी एक्सेल शीट के फॉर्म में अवेलेबल होता है या फिर एक्सेस शीट के फॉर्म में अवेलेबल होता है, तो उनको और लिस्ट बनाने की जरूरत नहीं होती। ओके, तो वो directly use an existing list option को सिलेक्ट करके ब्राउज ऑप्शन के थ्रू जाके उस लिस्ट को क्या कर सकते हैं, फेच कर सकते हैं या फिर ऐड कर सकते हैं। ओके, उसके बाद ओके में क्लिक कर देना है। ओके में क्लिक करने के बाद वो हमें उस लिस्ट को दिखाएगा, लिस्ट में जो भी डाटा है जिस लिस्ट को हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। उस लिस्ट को दिखाने के बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, उस लिस्ट को हमें सबसे पहले यहाँ पे सेव कर देना है जो भी लिस्ट हमने बनाया। ओके, उस लिस्ट को हमें यहाँ पे सेव कर दिए। सेव करने के बाद वो लिस्ट हमें यहाँ पे दिखा रहा है, देखो ये लिस्ट दिखा रहा है। उसके बाद ओके कर देना है अगर लिस्ट हमारा सही है। उसके बाद जो काम है इस काम को हमें यहाँ पे अच्छे से अभी देखना है। ओके, तो ये कैसे करें, तो सबसे पहला जो बॉक्स है वहाँ पे हमें क्या करना होगा, अरेंज your labels वाले ऑप्शन में पहले क्लिक करेंगे, मोर आइटम्स में जाएँगे, जो भी हमें यहाँ पे इंसर्ट करने हैं, जैसे कि फर्स्ट नेम मुझे इंसर्ट करना था, ओके मैंने इंसर्ट कर दिया। उसके बाद वहाँ पे और कुछ अगर इंसर्ट करने हैं तो मोर आइटम्स में जाके इंसर्ट कर देना है, जैसे कि सिटी इंसर्ट करना है, इंसर्ट कर दिया। ओके, और कुछ अगर इंसर्ट करना चाहते हो कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने जो इंसर्ट किया इसको अभी हमें क्या कर देना है, सिलेक्ट करके कॉपी कर देना है। कॉपी करने के बाद उसको जहाँ पे नेक्स्ट रिकॉर्ड लिखा है नेक्स्ट लेवल में, वहाँ पे पेस्ट कर देना है। ओके, वैसे ही जितने भी रिकॉर्ड्स हम वहाँ पे इंसर्ट किए हैं उतने जगह पे पेस्ट कर देना है। जबकि हम वहाँ पे तीन रिकॉर्ड इंसर्ट किए थे तो वहाँ पे बस तीन ही लेवल्स बनेगा अलग-अलग एड्रेस का। अगर हम 50 ऐसे अलग-अलग एड्रेसेस के रिकॉर्ड इंसर्ट करते तो यहाँ पे अलग-अलग एड्रेस के 50 लेवल्स बन जाते। तो जबकि हमने तीन ही रिकॉर्ड इंसर्ट किया है तो यहाँ पे हम चौथे जगह पे अगर कॉपी पेस्ट कर भी लें पर उसके लिए तो कोई रिकॉर्ड है नहीं, तो डाटा कुछ दिखाएगा नहीं, बस ये तीन रिकॉर्ड के लिए ही डाटा दिखाएगा। पर ये जो तीन लेवल्स में जो भी डाटा दिखाएगा वो अलग-अलग आना चाहिए, मतलब ये जो लेवल्स हैं उनके एड्रेसेस अलग-अलग आना चाहिए। तो चलिए देखते हैं अलग-अलग एड्रेसेस आते हैं या नहीं। तो उसके लिए प्रीव्यू your labels में क्लिक कर देना है। तो देखो यहाँ पे Rahul SBP, Raju RKL, Ramu BGH, और चौथे में जबकि हमारे पास तीन रिकॉर्ड्स थे और चौथे नंबर पे कोई रिकॉर्ड था ही नहीं, इसलिए ये ब्लैंक आ रहा है। और इन तीनों में जबकि अलग-अलग रिकॉर्ड्स थे, देखो तीनों में अलग-अलग एड्रेसेस आ रहे हैं हमारे लेवल का। ओके, तो उसके बाद देखा पता चल गया I think आप लोगों को कि अगर लेवल्स हमें अलग-अलग एड्रेसेस के बनाने हो तो कैसे कर सकते हैं। उसके बाद क्या करेंगे, कंप्लीट the merge में क्लिक करेंगे, उसके बाद प्रिंट ऑप्शन में क्लिक करेंगे और ओके ऑप्शन में क्लिक करेंगे। और यहाँ पे जो भी प्रिंटर हमें निकालना है, जो भी प्रिंटर हमारा कनेक्टेड होगा उस प्रिंटर को हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और प्रिंट निकाल देंगे। अगर कोई प्रिंटर कनेक्टेड नहीं है उसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके रखना चाहते हैं तो Microsoft print to PDF option में क्लिक कर देंगे और उसके बाद ओके में क्लिक कर देंगे। और उसके बाद वो क्या करेगा, हमें अलाउ करेगा किसी भी फोल्डर में, हमें किसी भी ड्राइव के अंदर किसी भी नाम, कोई भी नाम देके उसको हमें सेव करके रखने की फैसिलिटी वो हमें प्रोवाइड करेगा। तो फाइल नेम हम देके सेव ऑप्शन में क्लिक कर देंगे तो वो क्या करेगा, जो लेवल्स हमने बनाया विथ डिफरेंट एड्रेसेस उसको वो हमारे सिस्टम में पीडीएफ के फॉर्म में सेव करके रख देगा, जिसको हम हमारे पेन ड्राइव के थ्रू, मोबाइल फोन के थ्रू लेके इजीली कहीं पे भी प्रिंट निकाल सकते हैं। सो I think आप लोगों को समझ आ चुका है कि हम कैसे लेवल्स विथ डिफरेंट एड्रेसेस कर सकते हैं MS-WORD को यूज करके। सो नेक्स्ट क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऐसे और कुछ टॉपिक के बारे में। आज के लिए इतना ही। Thank you.